वीवर आप अपने परसन को विजुलाइस करिये और मैं आपके और आपके परसन के लिए कार्ट स्प्रेड करता हूँ I can feel कि आपका अभी-अभी आपके परसन के साथ ब्रेक अप हुआ है लेकिन ब्रेक अप होने के बावजूर भी आपका परसन आपके लिए फील करता है कहीं ना कहीं I can sense कि आपका कनेक्शन काफी स्ट्रॉंग है क्योंकि अभी भी काफी चीज़े हैं, काफी यादे हैं जो आप दोनों के दिलों में पनप रहे है I get a vibe कि आपका परसन आपके बारे में सोचता रहता है कहीं ना कहीं वो ये भी सोचते हैं कि आप भी उनके बारे में सोचते होंगे भले आप एक दूसरे से दूर हैं, लेकिन दोनों के दिलों में एक दूसरे के लिए बेहत प्यार है I can feel कि आपके परसन ने आपको कभी अपनी सची फीलिंग्स एक्स्प्रेस नहीं करी या तो वो उस कंडिशन में नहीं थे कि आपको बता पाएं या उनके घर में काफी प्रॉब्लम्स चल गई थी जिनकी वज़ा से वो काफी स्ट्रेस थे और आपको बता नहीं पाएं All in all, इस कंडिशन को आपके परसन ने कभी क्लारिटी नहीं दी हमेशा असमंजस में रखा I can also see कि आपके परसन के साथ पास्ट में कुछ कलाथ हुआ है जिसकी वज़ा से उनके मन में डर बैट गया है उनको ये सब चीजे हैंडल करने से डर लगता है उस सोचते हैं कि उनसे कोई भी कनेक्शन अच्छे से नहीं निभाया जाएगा क्योंकि उनके मन में ट्रस्ट इशूज है आपका परसन असानी से किसी पर भी ट्रस्ट नहीं कर पाता ये भी कारण हो सकता है कि उन्होंने अपनी भाबनाएं आपको व्यक्त इसलिए ही नहीं की कि कहीं आप उन्हें समझो न या आप उनका मन न दुखा दो लेकिन सचाई तो कुछ और ही थी आपने उनको बेहत समझा लेकिन वो ही इतने confused थे कि समझ नहीं पाए और रिष्टा यूँ ही टूड लेया I feel कि आपको अपने connection के patterns को देखना चाहिए आपको सोचना चाहिए कि कौन से सी चीज जो सबी connection से उभर कर आ रही है कौन सी चीज है चो problems खड़ी कर रही है या problem खड़ी होने के कारण बन रही है और आपको ये भी पता लगाना चाहिए कि कौन से चीज है जिससे आपको सबसे ज़्यादा दुख पहँचा और कौन सी सी चीज है जो अंदर ही अंदर दबी होई है जिसको हील करने के आपको ज़रूरत है क्योंकि कही ना कहीं आप भी डड़ते हो अपनी तरफ से पूरी तरह से commitment देने के लिए It also feels कि आपका person emotionally disturbed है उनको life में stability की need है उनकी सोच एक जगा टिक्तर नहीं रहती कभी-कभी उनको लगता है कि वो आपसे दुबारा बात करने को तैयार है और कभी-कभी उनको लगता है कि वो नहीं कर सकते है I guess उनको भी time चाहिए ताकि वो चीजों को अच्छे से समझ पाएं और आगे steps उठा पाएं But I believe कि आपके बीच में सब कुछ पहले जैसा ही हो जाएगा क्योंकि वो आपको लेकर काफी deep feelings रखते हैं वो आपके बारे में काफी सोचते हैं और चाहते हैं कि अब जहां भी रहें, खुश रहें I also get a vibe कि आपकी life में जल्द खुशियां आने वाली है I can sense कि आपका भी एक बहुत खुबसूरत परिवार होगा आपके person के साथ कहीं न कहीं ऐसा प्रतीज होता है कि आप दोनों जल्द एक दूसरे से मिलेंगे और शादी करेंगे आप एक नए इनसान के रूप में उभर कर आएंगे अभी आप जितना भी हताश और परिशान है वो सब दूर हो जाएगा क्योंकि आपने इस connection में अपना 100% दिया है आपने हमेशा चाहा कि ये connection हमेशा ही बना रहे इसमें कोई अर्चन ना आए आपका भी एक सुख भरा परिवार हो I also feel कि कोई divine energy है जो आपको protect कर रही है अगर आप बीच में परिशान होते भी हो तो कोई ऐसी ताकत या कहलो भगवान की कृपा जो आपको पूरी तरह से तोटने से बचा लेती है और यखीन मानिये भगवान ने आपके लिए बहुत अच्छा सोचा हुआ है I believe कि अभी आपको strong होने की जुरूरत है और आपको अपनी side से बिल्कुल नहीं जाना चाहिए क्योंकि इस connection के टूटने में आपकी कोई गलती नहीं थी आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा अपने person का क्योंकि आपका person खोद आएगा आपसे माफी मांगने आपको मनाने कही न कहीं वो बेहत शर्मिंदा है अपनी हरकतों को लेकर इसलिए उन्होंने मन बना लिया है कि आपके पास आजाएं और माफी मांगी जाएं I feel आपका connection पूरी तरह से खतम नहीं हुआ है या तो अपना real self होकर बात नहीं कर रहें उनसे या वो नहीं कर रहें कहीं न कहीं आप दोनों अंदर से एक दूसरे के लिए काफी कुछ feel करते हैं लेकिन बहार से दिखाते नहीं है जो एक problem है अगर आप वाके में चाहते हैं कि आपका connection पहले जैसा हो जाए तो आपको सबर रखना पड़ेगा इंतजार करना होगा सही वक्त का क्योंकि कभी कभी रिष्टे अच्छे होते हैं लेकिन वक्त खराब होता है I strongly feel कि future में आप दोनों के साथ कुछ बहुत बड़ा और बहुत अच्छा होने वाला है I can also sense कि आपके person के मन में नकरात्मक विचार भरे पड़े हैं उनको ऐसा लगता है कि वो जिन्दगी में कभी कामयाब नहीं हो पाएंगे वो रिष्टे अच्छे नहीं बना पाएंगे वो आपको नहीं मना पाएंगे और जादा तर बातें उन्होंने अपने आपको दुख भरी बताई है कुछ यूँ भी प्रतित होता है कि आप उन्हें दुख में उनके साथ जादा खड़े रहे हो और वो नहीं रहे I can feel कि वो आपके साथ आपके मुश्किल दौर में खड़े रहना चाते थे लेकिन उनकी खुद की परिशानिया इतनी जादा थी कि वो आपको सपोर्ट नहीं कर पाए यह यूं कह लीजिए कि उनके खुद के विचारों ने उनको इसकदर घेर लिया कि वो कुछ और सोच ही नहीं पाए सोच ही नहीं पाए कि आपको भी उनका वक्त चाहिए उनका प्यार चाहिए जो नहीं दे फार है मैं कार्ट को ग्लारिफाइ करता हूँ तब तक आप प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज के लिए इस रीडिंग को लाइक कर दे और पर्सनल रीडिंग ले आप मुझे उपर दिख रहे हैं वाट्सअप नंबर पर अप्रोच कर सकते हैं डीब डाउन आपका पर्सन ये रिलाइस करता है कि आप हमेशा उनके साथ खड़े रहे आपने हमेशा उनको सहारा दिया उनको समझा जो वो नहीं समझवाए और इस बात का उन्हें बेहत दुख है आपके पर्सन की मेंटल कंडिशन काफी खराब हो चुकी है लेकिन उनको कोई असर होता हुआ नहीं दिखता और इस दौरान वो आपको बेहत याद करते थे कि काश आप उनके साथ होते वो आपके साथ एक सुकून भरी मुलाकात की आशा रखते हैं और सोचते हैं कि उनको ही चीज़े टीक करनी होंगी अगर वो सुकून भरी मुलाकात चाहते हैं तो I also feel कि आपके friends भी आप दोनों को मिलाने की सोचते रहते हैं वो आप दोनों से छुब कर कुछ प्लान कर रहे हैं जिससे आप दोनों अचानक मिल जाए और आपके बीछ में सोला हो जाए ऐसा भी हो सकता है कि उन्होंने कुछ ऐसा सोचा हो जिससे आप दोनों ही चकाचांद हो जाएं I see कि आप इस connection की वज़ा से अपने career पर अच्छे से focus नहीं कर पा रहे आपके बहुत सपने थे लेकिन इस connection से दुख मिलने के बाद वो भी कहीं ओचल हो गए है I feel कि आप काफी positive person हो और आपने जिन्दगी में बहुत बड़े सपने देखे थे जिनको आप पूरा करना चाहते थे आप अपने माता-पिता का नाम रोशन करना चाहते थे लेकिन अब आपको सब कुछ बिकरा-बिकरा नजर आता है पर ऐसा नहीं है आपको अपने करियर पर ध्यान देने के जरूरत है क्योंकि आप काफे intelligent है और आप अपनी जिन्दगी में काफी दूर तक जाएंगे और एक बार फिर मेरा यकीन मानिये कि आपके करियर के लिए भी आने वाला वक्त बेहत हसीन रहेगा आप जिन्दगी की उची-ची मारतों को जल्द छोएंगे Deep down आपका person भी यही चाता है कि आप अपने सपने पोरे करें आप अपनी जिन्दगी में काफी आगे बड़ें ताकि उनको आपके उपर गर्व महसूस हो सके और असीम खुशी मिल सके I guess कि आपके connection में financial problems भी बहुत थी जिसका आप दोनों के उपर काफी बोश था आप दोनों ही चीज़ को लेकर काफी परिशान रहते थे कि future में कैसा चलेगा या future साथ पिताना है तो financially secure होना बेहत ज़रूरी है जो आप दोनों में से कोई एक कही न पहीं नहीं था बटाने वाले time अब दोनों के लिए बहत खास होगा अब दोनों की ही काफी तरकी होगी और ये financial problems का भूज सर से उतर जाएगा एक तब चीज़े असान होगी जैसे अगर आप future का भी सोचोगे तो ये चीज़ बाधा बनके नहीं उत्पन होगी I strongly feel कि अभी आपको नहीं लगता कि फिलाल कुछ सुधार आपके connection में हो सकता है आपको time चाहिए लेकिन जब तक आप अपने उपर काम नहीं करेंगे खुद को ही नहीं समझेंगे ये नहीं जानेंगे कि आपको भी क्या चाहिए क्या नहीं तब तक जिंदगी में आप आगे नहीं बढ़ सकते आप और आपका person आने वाले time में ज़रूर एक होंगे लेकिन फिलाल आप दोनों के पास time है खुद को देने का, खुद को improve करने का जो आगे जाके इस connection के रंग में भी उभर कर आएगा मैं और को लोगता फेरीस की मदद से यूनिवर्स से आपके अडवाइस को चूँगा, देखते हैं यूनिवर्स आज आपको क्या अडवाइस करना चाहता है प्योरिटी, यूनिकॉन प्योरिटी का सिंबल होते हैं, इस कार्ड के जरीए फेरी आपसे कहना चाह रही है कि ये समय है खुद के दिल में जाकने का, जो भी आपके questions या situation है, उस अब आपको अपने दिल में छुपे मिलेंगे इवन अगर आपको अपनी काबिलित पर doubt है, तो अपने mind के beyond deep within जाकर देखिए, वो pure heart ही आपको deepest truth and wisdom रिवील करेगा परापस आपको अपने challenging हलातों पर रोशनी डालने के लिए भी अपने heart की purity की depth में जाना होगा फेरी आपसे ये भी कहना चाहरे है कि आप अपने mind में बहुत जादा सोच विचार कर रहे हो, आप अपने heart की purity से अपने mind की in thoughts को भी calm down कर सकते हो mind आप के आगे हजारों लाखों सवाल रखेगा, लेकिन heart के पास सिरफ एक ही जवाब होगा और वो जवाब है, प्यार, सब चीज का answer उनकी सच्ची भावनाए क्या है, जाने स्क्रीन पर शोग हो रहे है इस अगली टैरो रीड में आप मुझे उपर देख रहे हैं, वाटसर नंबर पर अप्रोच कर सकते हैं, मैं मिलता हूँ आप से दुभारा अगली टैरो रीडिंग में, तिल देन, ब्लेस यू